हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज हम साइंस का सेट पेपर थ्री सॉल्व करने जा रहे हैं, ठीक है। तो सेट पेपर थ्री की फर्स्ट क्लास होगी और इसके तकरीबन हम नहीं कम से कम तो जितने भी क्वेश्चन है इसको भी दो पार्ट में खत्म करा दूंगा, या मोस्टली ये मेरे को लग रहा है कि आज मैं इसे फर्स्ट पार्ट में ही खत्म करा दूंगा। देखो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कह रहा a light ray passes through the focus point of a convex lens and is and is then incident of the lens, which of the following figure. चलो कह रहा है भाई लेंस में एक कन्वेक्स लेंस है और अगर कन्वेक्स लेंस में C F one two F one F two two F two, कह रहा है कि अगर कोई रे, अगर कोई रे कह रहा है फोकस से जाएगी, अगर कोई रे फोकस से जाएगी तो इन चारों में से, इन चारों में से कौन सी फिगर सही है। तो उन्होंने कहा कि भाई रे ना ऐसे जा रही है फोकस से, तो आपको तो पता ही है यार कि भाई अगर फोकस से कोई रे जाएगी तो वो बस यहां से मुड़ के क्या हो जाएगी, बिल्कुल सीधी चली जाएगी। क्या हो जाएगी, बिल्कुल सीधी चली जाएगी। तो इस तरीके का ये फिगर, तो इसका ऑप्शन ए सही है बच्चों। कह रहा when a light is very bright, कह रहा कि अगर लाइट ब्राइट है तो आपकी प्यूपिल कैसी हो जाएगी, आपके आंख की पुतली कैसी हो जाएगी। तो क्या हो जाएगी बच्चों, कॉन्ट्रैक्ट, क्योंकि जब लाइट मारते हैं आंख पे तो आंखें सिकुड़ जाती हैं, और जब लाइट कम रहती है तो आंखें की जो पुतली होती है, प्यूपिल होती है, वो बढ़ जाती है, एक्सट्रैक्ट हो जाती है। ध्यान रखना, ज्यादा लाइट तो छोटी, कम लाइट तो बड़ी। अच्छा, कह रहा what is the resistor value in the given circuit. हाँ जी, कह रहा है इस सर्किट में कितने, आ, कह रहे हैं कि इसके रेसिस्टर की वैल्यू क्या है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, देखिए क्या बना हुआ है भाई। क्वेश्चन नंबर थ्री में अगर आप देखोगे तो आपको वोल्टेज दे रखा है 26 वोल्ट, ठीक है, और आपको करंट जो दे रखा है, करंट आपको अजीब सा दिया हुआ तेरह माइक्रो एम्पियर। क्या दे रखा है, तेरह माइक्रो एम्पियर। कह रहा रेसिस्टेंस निकालो भाई, R is equal to V upon में I होता है, सही बात है। अब V कितना है 26, I कितना है तेरह। लेकिन बच्चों समस्या ये है कि तेरह तो यहां पर आ गया, लेकिन ये जो तेरह है बच्चों, ये तेरह कैसा है, माइक्रो एम्पियर, और माइक्रो एम्पियर का मतलब होता है टेन की पावर वो इंटू में टेन की raise to power minus three. क्या होता है, इंटू में ten raise to power minus three. तो तेरह दूनी छब्बीस, ठीक है, तेरह दूनी छब्बीस, और फिर ये ऊपर आ जाएगा तो टू इंटू में टेन की पावर थ्री, और टेन की पावर थ्री मतलब कितना, थाउजेंड, और थाउजेंड का मतलब टू, टू तो हो गया ये, और टू थाउजेंड ओम, 2000 ओम। लेकिन क्या 2000 ऑप्शन में है? भाई 2000 कहीं भी ऑप्शन में नहीं है, ठीक है। तो भाई 1000 का मतलब होता है किलो, 1000 का मतलब क्या होता है? किलो। तो ये बन जाएगा 2 किलो ओम। क्या बन जाएगा? 2 किलो ओम, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट कह रहा है in domestic electric circuit the colour of insulation covers of wire in the supply line in generally. हाँ जी, क्या कह रहा है? Red for live wire and green for neutral wire, गलत। Red for live wire and black for neutral wire, बिल्कुल सही है। ये सारी चीजें हमें बेसिक सी हैं। सिल्वर मैग्नीशियम रिबन, कह रहा है silver magnesium ribbon on burning change to, हाँ जी सिल्वर मैग्नीशियम रिबन, भाई मैग्नीशियम रिबन को जब भी जलाओगे तो कैसी लाइट निकलेगी? व्हाइट लाइट निकलेगी, ठीक है। और कैसा पाउडर बनेगा? व्हाइट पाउडर बनेगा। The flower that acts as indicator are, हाँ जी फ्लावर जो है uh, उसमें इंडिकेटर का काम कौन करता है? हाइड्रेजिया, पेटूनिया और geranium, all of the above. भाई देखो हाइड्रेनिया क्या है? भाई पानी का एब्जॉर्बर। पेटूनिया क्या है? भाई प्लांट के लिए ग्रोथ करने वाले पार्ट्स। और जर्मेनिया क्या है कि भाई जो बीजों में से, सीड्स में से जो जर्मिनेशन निकलता है वो सारे, तो ये सारे इनके ग्रोथ के इंडिकेटर्स हैं, ठीक है। तो यानी क्या है? All of the above. Aqua regia, भाई एक्वा रीजिया किससे मिलके बना है? तो बच्चों एक्वा रीजिया कंसंट्रेटेड HCl और कंसंट्रेटेड HNO3 यानी नाइट्रिक एसिड से मिल रहा है, जबकि HCl का तीन हिस्सा और कंसंट्रेटेड का एक हिस्सा, तो तीन रेशो एक जिसमें दिखेगा वही आंसर है, तो तीन रेशो एक। अगला, which of the following pair is a mismatch, कह रहा कौन यानी मिसमैच है? Elongation of cell auxin hormone करता है, पढ़ा रखा है। ग्रोथ ऑफ स्टेम जिब्रेलिन, भाई कर रख, ये भी पढ़ा रखा होता है। Promotion of cell division cytokinin, बिल्कुल सही है। फोटोपीरियडिज्म एथिलीन, भाई नहीं, एथिलीन हार्मोन मैं आपको बता दूँ, एथिलीन इसमें देखो एक हार्मोन हमने नहीं पढ़ा है, वैसे ये ना आपके COURSE का है नहीं, लेकिन इसमें डाल दिया पता नहीं क्यों। एथिलीन, हाँ जी, एथिलीन हार्मोन का काम होता है फ्रूट्स में ग्रोथ करना, बेसिकली इनका मेन काम होता है फ्रूट्स में ग्रोथ करना। मतलब ग्रोथ किस तरीके की, ग्रोथ किस तरीके की, ऐसी वाली ग्रोथ नहीं, उसका साइज नहीं बढ़ाना, जिसे हम कहते हैं राइपिंग ऑफ, राइपिंग ऑफ फ्रूट्स। मतलब राइपिंग ऑफ फ्रूट्स का मतलब फल को पकाना, फल को पकाना, फ्रूट्स, फल को पकाना मतलब क्या बच्चों, जैसे अगर मान लो भाई प्लांट के अंदर फल जो पकता है, मतलब क्या आप देखो पहले फल जब उगने लगता है छोटा होता है, फिर बड़ा होता है, लेकिन बड़ा होने के बाद भी कच्चा रहता है, फिर धीरे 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 वो पक जाता है, फिर उसमें मिठास आ जाती है, फिर आप खाते हो अच्छा लगता है। तो क्यों भाई फल का पकना, फल किससे, किसकी वजह से पकता है बच्चों? एथाइलिन हार्मोन की वजह से पकता, पकता है, ये ध्यान रखना, याद रखना। जो फ-, फल वाले जितने भी होते हैं तो वो क्या करते हैं, फल लेकर आ जाते हैं कच्चा, और उसमें एथाइलिन हार्मोन के पाउडर्स होते हैं उनके पास, और वो पाउडर डाल देते हैं, जितना उनको फल बेचना होता है उतने पे पाउडर डाल देते हैं एक दिन पहले, और प-, फल क्या हो जाता है, पक जाता है, और फिर वही हम खाते हैं, ठीक है। आप कभी नेचुरल फल खा के देखना और ये मार्केट से खरीद के देखना, आपको देखना फर्क पता चल जाएगा नेचुरल में और दवाई वाले में, ठीक है।
तो इस तरीके से बच्चों आंसर क्या हुआ, एथाइलिन फोटोपीरियडिज्म, मतलब क्या, वो लाइट से नहीं उसका कोई लेना देना, उसका बस एक ही काम है, राइपिंग ऑफ फ्रूट्स, फलों को पकाना। Which of the following is not example of cerebral reflex? Cerebral reflex मतलब क्या कि ब्रेन से जो रिफ्लेक्स हम बनाते हैं। अभी अगला टॉपिक जब कंट्रोल कोऑर्डिनेशन में कल कराऊँगा तो आप वो देखेंगे। हाँ जी, salivation at the side of food, ठीक है, तो भाई पहला ये बोला पेरिस्टालसिस, blinking of eye when bright light is focused on them, withdrawal of hand after coming in the contact to hot object. हाँ जी, तो भाई रिफ्लेक्स, रिफ्लेक्स मैंने क्या बताया था, जब कोई काम अचानक से हो जाए, तो भाई काम अचानक से डी वाला ही लग रहा है कि जब किसी गर्म चीज को छू लोगे तो एकदम से हाथ हटा लोगे, ऐसा थोड़ी करोगे हाँ यार मैंने गर्म चीज को छू लिया है मुझे गर्म लग रहा है चलो छोड़ देते हैं, ऐसा तो करने वाले हो नहीं, ठीक है। नेक्स्ट यानी डी ऑप्शन। अगला, which of the following statement is true about respiration. हाँ जी, during exhalation ribs move inward and diaphragm. हाँ जी, तो नहीं ये तो गलत है भाई, क्योंकि इनवर्ड थोड़ी होता, आउटवर्ड होता है, ठीक है। Exchange of gases take place in alveoli, बिल्कुल सही है, सेकंड तो सही है। अगला, ड्यूरिंग इनहेलेशन मतलब सांस लेते वक्त रिब मूव्स आउटवर्ड, ठीक है, रिब्स आउटवर्ड और डायाफ्राम is lowered, बिल्कुल सही बात है भाई। जब हम सांस लेते हैं तो भाई क्या होता है, डायाफ्राम बिल्कुल सीधा हो जाता है और क्या कर देता है भाई, रिब्स जो है आउटवर्ड मतलब बाहर की तरफ आता है। तो यानी दो और तीन सही है। चौथा देख लेते हैं, haemoglobin has greater affinity for carbon dioxide, नहीं भाई हीमोग्लोबिन क्या भाई ऑक्सीजन के लिए होता है, तो यानी सेकंड और थर्ड सही है, तो बी ऑप्शन सेकंड थर्ड, ठीक है। चलिए, एक किलोवाट आवर में कितने जूल होते हैं, तो आंसर आपको पता ही है, three point six into ten raise to power six joule, सब पढ़ा रखा है, ठीक है। तो ये सब हो गया, ये भी हो गया, रीजंस, डिफाइन द टर्म, हाँ जी अब आ जाओ यहाँ पे, define the term electrical resistivity of the material. हाँ जी, मटेरियल क्या भाई इसमें डिपेंड करता है, तो देखो यार हर मटेरियल की अपनी अपनी क्या होती है, एक रेसिस्टिविटी होती है, जिस लेवल पर वो क्या करता है गैसेस, वो क्या नाम है, इलेक्ट्रिसिटी को ट्रांसफर करता है। जैसे सबसे बेस्ट मटेरियल कौन सा इलेक्ट्रिसिटी के लिए फ्लो कराने के लिए, भाई सिल्वर। सिल्वर का रेसिस्टिविटी ऑलमोस्ट क्या होती है, जीरो, तो भाई इसलिए उसमें आराम से। लेकिन भाई कॉपर जो है उसमें इलेक्ट्रॉन्स फ्री स्टेट में जरूर होते हैं, लेकिन उनके अंदर थोड़ी सी रुकावटें होती हैं, रेसिस्टिविटी होती है, जो टाइम आने पर, मतलब क्या, अगर करंट चालू कर दे तो करंट चालू हो जाएगा और अगर रोक दिया जाए तो थोड़ा सा करंट रुक भी जाएगा। तो हमने क्या देखा बच्चों, हमने ये देखा कि इलेक्ट्रिकल रेसिस्टिविटी जो है मटेरियल पे किस तरीके से डिपेंड करता है कि जितने अलग टाइप का मटेरियल होगा उसकी रेसिस्टिविटी, उसका फ्लो, सब कुछ क्या होगा, अलग-अलग होगा, ठीक है।
हाँ, what are the ionic compounds, तो मैंने बता दिया भाई कि क्या होते हैं आयनिक कंपाउंड, जो मेटल और नॉन मेटल के आयंस को एक्सचेंज करके बने उन्हीं को हम आयनिक कंपाउंड कहते हैं। हाँ जी, give the statement of modern periodic table. तो हाँ भाई, list of properties which separate metal, non metal, metalloids. जो मेटल, नॉन मेटल और मेटलॉइड्स को सेपरेट कर दे वही हमारे लिए क्या है बच्चों, modern periodic table. List two main component of an ecosystem. तो आपको पता है भाई, बायोटिक जो लिविंग थिंग्स होते हैं, अबायोटिक जो नॉन लिविंग थिंग्स होते हैं, तो यही है मेन कंपोनेंट। हाँ जी, कह रहा what is the atmospheric refraction. तो लो जी पता करते हैं एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन क्या होता है। What is the atmospheric refraction, ये सब तो नोट कर लिया होगा आपने। हाँ जी, what is the atmospheric refraction, तो लीजिए बच्चों मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। और साथ में लिखा है explain with the help of level diagram that the position of star has been not sure of the position. देखो आपको पहले मैं ये बताता हूँ, जैसे मान लीजिए अर्थ है ये, यहाँ पे कोई बच्चा खड़ा है, ठीक है जी, और भाई अब आपको पता है कि हमारे अर्थ के चारों तरफ क्या होती है, लेयर्स होती हैं, ठीक है। अब क्या है, मान लीजिए स्टार यहाँ पर है, स्टार की लाइट आई तो कैसे, अब जैसे जैसे लेयर बढ़ता चला जाएगा आपको पता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का लेवल भी बढ़ता चला जाएगा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का लेवल भी क्या होता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा। और आपको पता है जैसे जैसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ेगा लाइट की स्पीड स्लो होएगी और वो कहाँ बेंट होने लगेगी, बेंट टुवर्ड्स द नॉर्मल। मतलब मान लीजिए लाइट ऐसे आई, अब ये नॉर्मल बेंट करेगी, फिर ये नॉर्मल बेंट करेगी, फिर ये नॉर्मल बेंट करेगी, फिर ये नॉर्मल बेंट करेगी, इस तरीके से इस पर पहुंचेगी। मतलब हर बार लाइट, इसको तो प्रॉपर बना नहीं पा रहे, लेकिन हर बार लाइट क्या करेगी, बेंट करती चली जाएगी, लाइट क्या करती चली जाएगी, बेंट करती चली जाएगी, ठीक है। लेकिन जब ये वापस इस चीज को देखेगा तो यहाँ से आएगा। अब देखो, अब जैसे जैसे ये ऊपर जाएगा तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इसके हिसाब से क्या होगा, कम, तो ये आगे की तरफ बेंट करेगी, ये आगे की तरफ बेंट करेगी, ये आगे की तरफ बेंट करेगी, और ये तो यानी ये चीज जो होगी वो अपने एक्चुअल पोजीशन से थोड़ी क्या दिखाई देगी, ऊपर। तो ध्यान देना बच्चों, हमें जो स्टार्स दिखाई देते हैं वो हमारे एक्चुअल पोजीशन से थोड़े ऊपर, यानी कि जो स्टार्स की एक्चुअल पोजीशन है उससे ऊपर दिखाई देते हैं। क्यों? क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वजह से लाइट क्या होती है, बेंट होती हुई आती है, लगातार बेंट होती हुई आती है। और जब वो एटमॉस्फेयर के साथ बेंट होती हुई आती है और हमारे से वापस जाती है तो वो थोड़ा कहाँ पर दिखाई देता है बच्चों, ऊपर दिखाई देता है, क्योंकि यहाँ पे दो बार क्या हो रहा होता है, रिफ्रैक्शन हो रहा होता है, एक बार आने का एक बार जाने का, इसलिए एक्चुअल पोजीशन से थोड़ा क्या दिखाई देता है, ऊपर। और एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन का मतलब क्या है कि जब लेयर वाइज रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ जाए तो उसके बाद लाइट की स्पीड कम होती जाती है, और जैसे जैसे लाइट की स्पीड कम होती जाएगी वैसे वैसे वो क्या होता चला जाएगा, नीचे आता चला जाएगा, ठीक है। और बाकी फिर इसके बाद आपको मायोपिक आपको वो दिखाना डायग्राम, वो बता देना। सोलर एनर्जी क्या है ये बता देना। हाँ जी, H प्लस आयन क्या है, कैसे कंसंट्रेशन लेवल को समझाता है। तो बच्चों देखो, मैंने आपको पहले ही बता रखा है, H प्लस आयन जो है वो एसिडिक नेचर के बिहेवियर को शो करता है, और हमने देखा था जितने ज्यादा H प्लस आयन होंगे उतना ज्यादा एसिड स्ट्रांग होगा, और जितना कम H प्लस आयन होगा उतना ही ज-, क्या होगा, वीक एसिड होगा। तो H प्लस आयन जो है वो डिसाइड करता है कि एसिडिक नेचर है या नहीं है, और जितना ज्यादा अमाउंट में H प्लस आयन वाटर में डिसॉल्व करते वक्त बाहर निकलेगा तो समझ लो वो उतना ही ज्यादा क्या है, स्ट्रॉन्ग एसिड है। आगे, name the ore of mercury, तो मरकरी के ओर का नाम लिखो, तो आपको पता है सिनेबार, और सिनेबार का फॉर्मूला क्या होता है, H G S, hydrogen sulphide, ठीक है। सिनेबार का, सिनेबार इसका ओर होता है, ठीक है, ओर मतलब अयस्क होता है जिसका नाम होता है एच जी एस, और एच जी एस को कहते हैं हाइड्रो मरकरी सल्फाइड, ठीक है। अब कह रहा है कि इसकी बैलेंस इक्वेशन लिखो, अगर ये क्या करे, इसको एक्सट्रैक्ट, एक्सट्रैक्ट किया जाए, एक्सट्रैक्ट मतलब हाइड्रोजन सल, ये सॉरी मरकरी सल्फाइड में से मेरे को मरकरी बाहर निकालना है, तो मैं कैसे निकालूँगा मरकरी बाहर, भाई इसकी रिएक्शन करा दूँगा मैं O2 से, और जैसे ही O2 से रिएक्शन कराऊँगा तो आपको पता ही है कि भाई जब भी मरकरी सल्फाइड को ऑक्सीजन से रिएक्शन करवाया जाएगा तो ये बन जाएगा मरकरी ऑक्साइड। क्या बन जाएगा ये, मरकरी ऑक्साइड। और कौन सी गैस बाहर निकलेगी, SO2। कौन सी गैस बाहर निकलेगी, SO2। और अब अगर मैं ऑक्साइड वाले को, मरकरी ऑक्साइड को हीट कर दूँ, क्या कर दूँ, हीट कर दूँ, तो हीट करते ही क्या होगा, मरकरी अलग हो जाएगा और ऑक्सीजन अलग हो जाएगा। ये किसका कंसेप्ट है, थर्ड चैप्टर का कंसेप्ट है कि अगर किसी सल्फाइड ओर को, अगर किसी सल्फाइड ओर को ऑक्सीजन के प्रेजेंस में गर्म करें तो वो क्या बन जाता है, ऑक्साइड बन जाता है, और उसी ऑक्साइड को जब हीट करेंगे तो दोनों क्या हो जाते हैं, अलग अलग हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, अलग अलग हो जाते हैं। अब बैलेंस करना है तो कर दो भाई, हाँ जी, एक एच जी, एक एच जी, एक एस, एक एस, ओ यहाँ पे दो है लेकिन ओ यहाँ पे तीन है, तो हम क्या करेंगे बच्चों, हम क्या करेंगे, तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे लगाना पड़ेगा दो, तो ये दो हो गया तो यहाँ भी लगा दो दो, ठीक है। अब ये एस बी टू हो गया और ओ कितना हो गया, यहाँ एस बी टू हो गया तो एस बी टू, तो दो दूनी चार और दो छह हो गया भाई। तो फिर एक काम करो, दो नहीं लगेगा तीन लगेगा, यहाँ पे लगाओ तीन, तो एच जी हो गया तीन, तो एच जी हो गया तीन, एस हो गया तीन, तो एस हो गया तीन, ओ हो गया कितना तीन और तीन दूनी छह, तो कितना हो गया बच्चों छह और तीन नौ, ये तो गड़बड़ हो गई भाई, नहीं नहीं दो ही आएगा, दो ही आएगा, सॉरी बच्चों। यहाँ पे लगाओ दो, एच जी दो, यहाँ लगाओ दो, एच जी दो, एस दो, एस दो, ओ कितना हो गया टू, टू टू जा फोर, फोर टू जा, अ, फोर, ये, टू टू जा फोर और टू, फोर और टू कितना होता है सिक्स, तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री टू जा सिक्स, यहाँ पे क्या आ जाएगा थ्री टू जा सिक्स, ठीक है। अब इसको बैलेंस करो, एक एच जी, एक एच जी, एक ओ, दो ओ, तो बस यहाँ पे लग जाएगा दो, तो एच जी दो, तो एच जी दो, ओ भी दो, ओ भी दो, हो गया बैलेंस।
अगला, इसको नोट कर लेना। अगला कह रहा है atomic number of an element is considered to be more appropriate parameter than the atomic mass. क्यों? हाँ जी, आपसे इनसे क्वेश्चन पूछा गया है कि बच्चों एटॉमिक नंबर जो है वो ज्यादा अच्छा है एटॉमिक मास से, क्यों? क्योंकि बच्चों एटॉमिक नंबर, आपको देखो मैं बता, पहले पढ़ के बता देता हूं। एटॉमिक नंबर मान लो थर्टीन, मान लो तेरह नंबर का हमने इसने एक एलिमेंट उठा लिया। Atomic number of thirteen means it has configuration of two eight three. सही बात है भाई, अगर मैं कोई एलिमेंट ले लेता हूं जिसका तेरह इलेक्ट्रॉन है तो इसका मतलब एटॉमिक नंबर मान लो इसका एटॉमिक नंबर जो है मान लो तेरह है, तो इसको अगर मैं खोलूं तो दो आठ तीन होगा। आगे बोल रहा है, हाँ जी, we thus come to know the electronic configuration using atomic number. यानी हमने क्या देखा कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकालने के लिए, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालने के लिए हमने किसका यूज किया है, एटॉमिक नंबर का यूज किया है। आगे कह रहा है this configuration indicate that the aluminium atom can denote three electron. सही बात है भाई, जब लास्ट में मैंने क्या बताया था वन टू और थ्री आ जाए तो वो एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है, दो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है, तीन इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है। और अगर लास्ट में पांच छह और सात आ जाए तो ये तीन इलेक्ट्रॉन ले सकता है, ये दो इलेक्ट्रॉन ले सकता है, ये एक इलेक्ट्रॉन ले सकता है। तो हमें पता चल गया कि भाई ये दो आठ तीन यानी तेरह, तेरह किसका है, एल्यूमिनियम का है। यानी एटॉमिक नंबर से मैं एलिमेंट भी पहचान गया, एटॉमिक नंबर से मैं एलिमेंट भी पहचान गया, मैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी पहचान गया, और मैं ये भी पहचान गया कि ये इलेक्ट्रॉन को क्या कर सकता है, डोनेट कर सकता है या ले सकता है। तो हमने देख लिया यहाँ पर, ठीक है। तो इतनी सारी बातें, और फिर ऊपर से मैंने ये भी देखा क्या कि इलेक्ट्रॉन दे, ये दे रहा है, इसका मतलब प्लस का चार्ज है, तो इसका मतलब ये इलेक्ट्रोपॉजिटिव है, मतलब ये इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, डोनेट कर रहा है, तो पॉजिटिव हुआ, ठीक। तो मतलब एक एटॉमिक नंबर से मैं इतना कुछ जान सकता हूं, लेकिन एटॉमिक मास, अब एटॉमिक मास आपने देखा होगा कई बार दोनों का करीब करीब सेम होता है, करीब करीब, एक्चुअल तो पूरी तरीके से सेम नहीं होता लेकिन करीब करीब सेम होता है। तो फिर इस सिचुएशन में क्या होगा, इस सिचुएशन में आप कभी भी ऐसा पता नहीं लगा सकते। लेकिन हाँ, इसके लिए आपको सबका याद करना पड़ेगा, मतलब क्या, या तो आपको प्रॉपर तरीके से मास सभी का याद हो तब आप कर पाओगे, और अगर मास याद नहीं है तो ऑब्वियस सी बात है एटॉमिक नंबर से आप सब कुछ पता कर ही सकते हो। चलिए ये भी हो गया। आगे करते हैं list the four function of human heart. तो बता तो रखा भाई, इट रिसीव डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है, from the body for oxygen oxygenation, ठीक है, send the blood to the lungs oxygenation, इतना बता दिया है। Receive oxygenated blood from the lungs to be supplied to the body, सही है यार, सारी चीजें बता रखी है आपको, बस पढ़ना है घर पे। ये स्पेशलाइजेशन क्या होता है, नेचुरल सिलेक्शन क्या होता है, तो बता रखा है ये सब भी। एक्सप्लेन द ग्लूकोज, हाँ जी, ग्लूकोज कैसे ब्रोक होता है, तो मैंने बता रखा है भाई। आप क्रेब साइकिल आपने पढ़ाई है, खाना खाते हो, खाना खा के ग्लूकोज में होता है, ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल साइटोप्लाज्म में पायरुविक एसिड में टूटता है, फिर पायरुविक एसिड ऑक्सीजन लेके माइटोकॉन्ड्रिया में एनर्जी बनाता है, और भाई वो तीन हिस्सों में तोड़ता है, सी ओ टू, एच टू ओ और किसमें भाई आपके लिए थर्टी एट ए टी पी में। तो ये सारी बातें बताई रखी हैं। हाँ जी, राउंड पी, रिंकल पी, ये सब कर रखा हमने। सेरिब्रम और सेरिबेलम में क्या फर्क है तो बताइए भाई आपको। सेरिब्रम क्या होते हैं? It form the largest part of the fore brain, सही बात है भाई, फोर ब्रेन के सामने वाले हिस्से को सेरेब्रम कहते हैं। सेरिबेलम क्या होता है? ये हिंड ब्रेन का पार्ट होता है। किसका पार्ट होता है? हिंड ब्रेन का। फिर it function the memory intelligence movement, मतलब क्या, सेरिब्रम का काम होता है सोचना समझना, ये इंटेलिजेंस के काम होते हैं, जबकि सेरिबेलम का काम होता है बैलेंस बनाना। क्या बनाना? बैलेंस बनाना। जैसे आप डांस कर रहे हो या साइकिल चला रहे हो तो इस पर बैलेंस बनाना सेरिब्रम कर, सेरिबेलम करता है। अगला cerebrum, it, it is the main thinking part of the brain, सही बात है, थिंकिंग पार्ट सेरेब्रम से ही करते हैं। और सेरिबेलम क्या है? It control voluntary action like walking वगैरह ये सब, मतलब जो आप अपनी मर्जी चल रहे हैं तो चल रहे हैं तो बैलेंस ही तो कर रहे हैं, आप पिट्ठू खेलते हैं, एक टांग से कूदते हैं, इस तरीके से, तो ये सारा बैलेंस आप सेरेबेलम से ही बनाते हैं। ठीक है, चलिए सेक्शन सी देखेंगे। न्यूमेरिकल दिया हुआ है, न्यूमेरिकल दिया हुआ है भाई, प्लेन मिरर के चार कैरेक्टर आपको बस पढ़ लेना है, आ, ये मैं आपको नोट्स दे दूंगा, चार कैरेक्टर उसमें से पढ़ लेने हैं आपको, बाकी सीधा मैं न्यूमेरिकल पे आ रहा हूँ। ठीक है, न्यूमेरिकल देखो, न्यूमेरिकल देखो बच्चों, हाँ जी न्यूमेरिकल देखो, कह रहा है एक पांच सेंटीमीटर का ऑब्जेक्ट है, मतलब हाइट है एच ओ पांच, आपको बताया एच ओ ऑलवेज पांच होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है ये, ठीक है, सेट पेपर थ्री का। आगे कह रहा है कि डिस्टेंस रखा गया है कनकेव मिरर से, कनकेव मिरर से तो माइनस का ट्वेंटी ये ऑब्जेक्ट का है, जिसकी फोकल लेंथ, फोकल लेंथ है थर्टी सेंटीमीटर, तो वही फोकल लेंथ इसकी माइनस में होती है, ठीक है, किसकी, कनकेव मिरर की। तो कह रहा है मिरर फॉर्मूला यूज करो और इमेज की पोजीशन और साइज दोनों बताओ, ठीक है, पोजीशन और साइज दोनों बताओ, मतलब हमें वी भी बताना है और हमें एच आई भी बताना है, बाकी नेचर वेचर तो पता चल ही जाएगा। One upon F, one upon V plus one upon U, ये है मिरर फॉर्मूला। माइनस आएगा तो लेंस फॉर्मूला, तो माइनस का थर्टी, we हमें पता नहीं, माइनस का ट्वेंटी, तो ये माइनस तो पता ही ऊपर शिफ्ट हो जाता है, plus minus minus one by twenty, minus का ट्वेंटी इधर आके प्लस का ट्वेंटी, वन बाई ट्वेंटी हो गया। सॉल्व कर देंगे माइनस ट्वेंटी, सॉल्व कर देंगे प्लस थर्टी, सॉल्व कर देंगे सिक्स हंड्रेड। पता ना कैसे, इसको इससे, इसको इससे, नीचे को नीचे से, तो ये आ जाएगा टेन अपॉन में सिक्स हंड्रेड बराबर वन अपॉन वी, जीरो से जीरो कट गया, वन अपॉन सिक्सटी बराबर वन अपॉन वी, पलट देंगे तो वी बराबर सिक्सटी, तो यानी वी हमारा क्या आ गया भाई, प्लस का आ गया सिक्सटी, वी क्या आ गया हमारा, प्लस का आ गया सिक्सटी। तो इसका मतलब क्या है कि भाई जरूर कुछ ना कुछ गड़बड़ है, यानी वी अगर प्लस में आ रहा है तो आपको याद रखना है, मैंने क्या सिखाया था कि भाई इस चैप्टर में, इस चैप्टर में कनकेव मिरर में अगर we, concave mirror के डायग्राम में अगर वी पॉजिटिव आ रहा है तो इसका मतलब जो ऑब्जेक्ट होगा, जो ऑब्जेक्ट होगा वो ऑलवेज पी और एफ के बीच में होगा। तो चलो चेक करो भाई, पी से लेके एफ तक कितना था, 30, और ऑब्जेक्ट रखा कितने पे है, 20। तो देखो पी और एफ के बीच में आ रहा है, जी बिल्कुल आ रहा है। तो इमेज कैसी बनेगी, पीछे बनेगी, और पीछे जब भी बनेगी तो यानी कि कैसी बनेगी, है ना, virtual and erect, virtual and erect, आभासी और सीधा, आभासी और सीधा। अगली बात, अगली बात नाउ अब निकालना हमें माइनस वी अपॉन में यू, एच आई अपॉन में एच ओ, ये होता है मिरर का फॉर्मूला, ठीक है। तो माइनस वी कितना है 60 और यू कितना है माइनस का 20, एच आई कितना है नहीं पता, एच ओ कितना है 5, 0 0 कट गया, 20 दिया 60, 3 is equal to H I upon में 5, 5 यहाँ डिवाइड कर रहा हूँ वहां जाके मल्टीप्लाई, तो एच आई की वैल्यू आ गई आपकी फाइव थ्री जा फिफ्टीन, तो यानी एच आई की वैल्यू आ गई 15 सेंटीमीटर, ठीक है। चलो नोट करो, नोट कर लो फटाफट। इसके बाद अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन देखो फिर, इसके बाद बत्तीसवां क्वेश्चन भी न्यूमेरिकल का है, तो मैं पहले न्यूमेरिकल बाद में कराऊंगा, पहले ये सब कर लो। 33 देखो, चलो ये तो नोट कर लिया होगा। 33 देखो, 33 में आपको मोटर वगैरह दे रखे हैं, ठीक है। तो ये लेफ्ट हैंड रूल पे है, ठीक है, आपको पढ़ना है, इसमें म्यूचुअली परपेंडिकुलर डायरेक्शन का है इसमें question. What is the double displacement reaction, तो बच्चों मैंने बता रखा है डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या होता है, इसकी डेफिनेशन में लिखवा रखी है मैंने कि जब दो कंपाउंड आपस में आयंस को एक्सचेंज करें तो उसे हम डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कहते हैं। इसके एग्जांपल्स मैंने बहुत सारे लिखवा दिए थे, आपको बस करना है। अगला है B part, a small amount of quick lime is added to the water in a beaker, ठीक है, name the, name and define the type of reaction takes place. हाँ जी, तो जब आप, अ, अ, लाइम को मतलब चूने को वाटर में मिलाएंगे तो क्या बनेगा, सी ए ओ एच ट्वाइस, मतलब कॉम्बिनेशन रिएक्शन, ठीक है। अब कह रहा है write the balance chemical equation, तो राइट द बैलेंस कर ही दोगे इसको, ठीक है। अगला क्या कह रहा है, लिस्ट टू मेन ऑब्जर्वेशन, तो ऑब्जर्वेशन क्या होगी, तो जैसे ही पानी डालोगे इसमें से बुलबुले उठने, उठने लग जाएंगे। और दूसरा, दूसरा क्या हो जाएगा भाई, बहुत ज्यादा हीट करने लग जाएगा, बहुत ज्यादा क्या करने लग जाएगा, हीट करने लग जाएगा, ठीक है। चलो आगे देखो, हाँ, distinguish between esterification and saponification. भाई एस्ट्रिफिकेशन क्या होता है, भाई एस्ट्रिफिकेशन वो होता है जब हम किसी, अ, अल्कोहल को, अ, कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ मिला के एक, अ, एच टू एस ओ फोर, मतलब ध्यान देना भाई, अगर आपसे कोई पूछ ले एस्ट्रिफिकेशन क्या है, तो पहले देखो एस्ट्रिफिकेशन बता देता हूं। एस्ट्रिफिकेशन ये है कि जब कोई अल्कोहल अल्कोहल कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ कंसंट्रेटेड H2SO4 के प्रेजेंस में रिएक्शन करेगा तो एस्टर बनेगा, ठीक है, तो एस्टर बनेगा। लेकिन, लेकिन क्या भाई, लेकिन और अगला क्या है, अगला क्या है, सोपनिफिकेशन क्या है, सोपनिफिकेशन क्या है कि जब एस्टर, जब एस्टर, जब एस्टर किसके वही प्रेजेंस में, कंसंट्रेटेड NaOH के, अब क्या हो गया, NaOH के प्रेजेंस में अल्कोहल, अल्कोहल और मेटल, मेटल एथोनेट, एथोनेट बनाएगा तो क्या बन जाएगा भाई, मेटल एथोनेट बनाएगा तो वो क्या हो जाएगा, सोपनिफिकेशन। ये है एस्ट्रिफिकेशन और ये है सोपनिफिकेशन। तो इस बात का ध्यान रखना भाई, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना। क्या क्या बताया मैंने कि जब अल्कोहल कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ कंसंट्रेटेड H2SO4 के प्रेजेंस में एस्टर बनाएगा तो एस्ट्रिफिकेशन, और जब एस्टर कंसंट्रेटेड NaOH के प्रेजेंस में मेटल एथोनेट बनाएगा तो ये, तो दोनों का एग्जांपल देखो, एस्टर का एग्जांपल देखो, एस्टर का तो C two H five O H plus C H three C double O H और साथ में कंसंट्रेटेड H2SO4, तो बन जाएगा क्या भाई, क्या बन जाएगा, ध्यान से देखना, इसका H, सॉरी इसका OH और इसका H मिलके बन जाएँगे वाटर, और बचा क्या, C two H five C H three C double O plus में एच टू ओ, तो ये बनेगा हमारे पास भाई एस्टर। ये हमारे पास क्या बन जाएगा, ये हमारे पास बन जाएगा बच्चों एस्टर, ठीक है। और अगला क्या है, अगला क्या है, इसी, इसी एस्टर को, इसी एस्टर को, इसी एस्टर को, ठीक है, जब मैं कंसंट्रेटेड NaOH के प्रेजेंस में डाल दूँगा, किसके प्रेजेंस में डाल दूँगा, NaOH के प्रेजेंस में डाल दूँगा, तो अल्कोहल तो बनेगा ही, यानी C two H five O H तो बनेगा ही, और साथ में बनेगा C H three C double O और भाई क्या है, Na, साथ में क्या आ जाएगा Na, क्योंकि मेटल बोला है मैंने, क्या बोला है मैंने, मेटल, तो ये बन जाएगा आपका सोडियम एथोनेट। क्या बन जाएगा, सोडियम, ठीक है, sodium acetate, sorry sorry sorry, sodium acetate, यहाँ पे एथोनेट नहीं होगा, एसीटेट होगा, एसीटेट होगा, सोडियम एसीटेट। तो बच्चों ये ध्यान रखना, ये ध्यान रखना। तो इस तरीके से बनता है। ये हो गया तुम्हारा सोपनिफिकेशन। उतारो, नोट करो इसे। अब अगला नोट कर लिया होगा। अगला कह रहा है व्हाट इज द रिप्रोडक्शन। तो आपको पता है भाई reproduction is the process by which an organism produce new individual that look very much like themselves, ठीक है। तो ये सब आपको पता ही है भाई। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म, ये पढ़ के आप कर सकते हैं। एसटीडी क्या है ये सब भी पढ़ सकते हैं। तो इसी के साथ आपका ये सेट पेपर हुआ खत्म। एक न्यूमेरिकल बच रहा है तो वो मैं न्यूमेरिकल करा देता हूँ। न्यूमेरिकल है आपके सामने कि बच्चों आपके पास तीन रेसिस्टर हैं, R one, R two, R three, जो सीरीज में और पैरेलल में कनेक्ट हैं, ठीक है। एक बार सीरीज में कनेक्ट है, एक बार पैरेलल में, ठीक है। तो कह रहा है तो कह रहा है बताओ सीरीज में इनका रिजल्ट क्या रहेगा और पैरेलल में इनका रिजल्ट क्या रहेगा। तो मुझे इसमें बताने की जरूरत नहीं है, सीरीज आपको अच्छे से पता है कि सीरीज का आंसर होगा R one plus R two plus R three, ठीक है, और पैरेलल का होगा one upon R E Q one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. तो उसने ये रिजल्ट पूछा है कि सीरीज में क्या रिजल्ट रहेगा, पैरेलल में क्या रिजल्ट रहेगा। तो ये है, ये है तुम्हारा ए पार्ट। अब आता है बी पार्ट, ठीक है, अब आता है बी पार्ट। बी पार्ट भी देख लो, इसके बाद आपका ये सेट पेपर खत्म, ठीक है। ठीक है, चलिए, तो कह रहा है अब की बार आपके पास दो बारह ओम के रेसिस्टर हैं, तीन वॉट की बैटरी है, ठीक है, तो बताओ मिनिमम और मैक्सिमम कब कब ये ज्वाइन करेगा। तो चलो भाई, अब इसको भी ना let both resistors, resistors are in parallel, एक बार पैरेलल में लगा के देख लो, और आपको पता ही है, ठीक है, अगर पैरेलल में है तो one R E Q R one plus R two, और दोनों रेसिस्टर कितने कितने ओम के बोले हैं, बारह बारह ओम के। तो बच्चों नीचे सेम तो ऊपर भी सेम, तो दो बटा बारह cancel out, one by six R E Q, पलट दो, आर ई क्यू कितना आ गया सिक्स ओम। या एक काम करो आर रखो और मैं उसे आर डैश रखूंगा, ये हो गया पैरेलल का। नाउ और वी तो आपको पहले ही दे रखा है कितना, वी आपको पहले ही दे रखा है तीन वोल्ट। तो कह रहा बताओ करंट, कह रहा किसमें maximum, hmm calculate the ratio, आपको पावर निकालनी है बच्चों, इसमें क्या निकालनी है, पावर, सॉरी नाउ, तो भाई पहले पावर निकालनी है, तो इसके नीचे सबके नीचे पी लिख दो। पी मतलब क्या कि अगर हमने कनेक्शन पैरेलल में लिया है तो पावर पीपी, तो आपको पता ही है वी स्क्वायर अपॉन आर होता है, तो वीपी आर पी, तो वीपी कितना है तीन का स्क्वायर, आरपी कितना है छह, तो तीन का स्क्वायर नौ बटा छह कट जाएगा तीन बटा दो पी पी इतने भाई क्या वॉट। तो यानी कि बच्चों पैरेलल का पावर जो आया है, पैरेलल का पावर जो आया है वो तीन बटा दो मतलब वन पॉइंट फाइव वॉट, कितना आया है वन पॉइंट फाइव वॉट। अब आता है सीरीज में, if both resistor, resistor are in किसमें सीरीज, अगर दोनों सीरीज में है तो आपको पता ही है आर डैश निकाल लो या आर एस निकाल लो सीरीज में, R one plus R two, तो दोनों कितने कितने के हैं बारह बारह के ओम के, तो चौबीस ओम हो जाएगा, ठीक है। तो बस, और वी एस भी आपके लिए कितना रहेगा तीन वोल्ट ही रहेगा। नाउ क्या निकालो, पावर निकालना है, तो पी एस, तो वी स्क्वायर एस और ये आर एस, ये पता है ना फॉर्मूला है, हाँ जी। तो वी कितना है आपके पास तीन का स्क्वायर और ये कितना है चौबीस, नौ बटा चौबीस, तीन से काटेंगे थ्री और ये एट, तो पी एस, इसको डिवाइड करोगे तो कितना आएगा जीरो पॉइंट थ्री जा सिक्स जीरो सेवन जा, कितने जा रहा है, सेवन जा, ठीक है। तो इतने वॉट लगभग, तो यानी कि पी एस बराबर 0.37 वॉट। हाँ जी, तो अब उसने पूछा कि बताओ कौन से कनेक्शन में मैक्सिमम पावर रहेगा और मिनिमम पावर। हाँ जी, तो पैरेलल में पावर था 1.5 और सीरीज में पावर क्या था, तो, अ, 0.37। तो हमने क्या देखा कि पावर जो है वो पैरेलल कनेक्शन में ज्यादा था, पावर जो है वो किसमें ज्यादा है, पैरेलल कनेक्शन में। और इस वजह से आपने ये भी पढ़ रखा है कि डोमेस्टिक वायरिंग हमेशा पैरेलल में लगाई जाती है। किसमें लगाई जाती है, पैरेलल में। क्यों लगाई जाती है, ताकि हर फ्लोर तक, हर घर तक भाई प्रॉपर तरीके से क्या पहुँच पाए, पावर पहुँच पाए। ठीक है बच्चों, तो आपके लिए ये पूरा मैंने करवा दिया है, ये सेट पेपर आपका खत्म, अच्छे से रिवाइज कर लेना, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं।